एक बार भगवान विष्णु कहते हैं माँ लक्ष्मी से कि हमें पृथ्वी पर लोक पर जाना है और वहाँ के लोगों को देखना है। तब माता लक्ष्मी कहती हैं, प्रभु आपके साथ मैं भी चलूं? तब भगवान विष्णु ने एक मिनट सोचा और कहा कि चलो ठीक है, लेकिन एक शर्त है, तुम उत्तर दिशा की तरफ नहीं देखना। अब माता लक्ष्मी ने अपनी सहमति तो दे दी और तुरंत वे लोग पृथ्वी पर भ्रमण के लिए निकल पड़े। पृथ्वी बहुत सुंदर दिख रही थी, वहाँ पर बहुत ही शांति थी। देखते ही माता लक्ष्मी बहुत खुश हुई और भूल गई कि भगवान विष्णु ने उनसे क्या कहा था। वह उत्तर दिशा में देखने लगी। तभी उन्हें बहुत ही खूबसूरत फूलों का एक बगीचा दिखा। बहुत ही सुंदर खुशबू आ रही थी उधर से। एक छोटा सा फूलों का खेत भी था। अब माता लक्ष्मी बिना सोचे ही उस खेत में उतर गई और वहां से एक फूल तोड़ लिया। अब भगवान विष्णु ने जब देखा तो उन्होंने माता लक्ष्मी को अपनी भूल याद दिलाई और कहा, लक्ष्मी तुम तो कही थी ना उधर नहीं देखोगी, फिर क्यों देखी? बिना किसी से पूछे तुमने फूल भी तोड़ लिया। और फिर कहा, भगवान विष्णु कहते हैं, लक्ष्मी तुमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। और भगवान विष्णु वहीं पर रोने लगे, उनके आंखों से आंसू आ गई। इस पर माँ लक्ष्मी कहती हैं, हाँ प्रभु हमसे तो भूल हो गई। अब भगवान विष्णु ने से जब माँ लक्ष्मी माफ़ी मांगती हैं तब भगवान विष्णु कहते हैं, तुमने जो भूल की है ना उसके लिए तो तुम्हें सज़ा भी भुगतनी पड़ेगी। अब तुम जिस फूल को बिना उसके माली से पूछे ही तुम छू लिया है या तोड़ लिया है, अब तुम उसी के घर में तीन साल के लिए नौकरानी बनकर उसकी देखभाल करोगी, तभी मैं तुम्हें बैकुंठ में वापस बुलाऊंगा। अब माता लक्ष्मी एक औरत का रूप लिया और उस खेत के मालिक के पास पहुंच गई। मालिक का नाम माधवा था। वह एक गरीब और बड़े परिवार का मुखिया था। उसके साथ उसकी पत्नी, दो बेटे और तीन बेटियां एक छोटी सी झोपड़ी में रहती थी। उनके पास संपत्ति के नाम पर सिर्फ वही छोटा सा भूमि का टुकड़ा था। वे उसी से अपना गुजर बसर करते थे। अब माता लक्ष्मी उनके घर गई तो माधवा ने उन्हें देखा और पूछा कि वह कौन है। तब माता लक्ष्मी कहती हैं, मेरी देखभाल करने वाला कोई नहीं है, मुझ पर दया करो और मुझे अपने यहाँ रहने दो, मैं सारा काम करूँगी। माधवा एक दयालु हृदय का व्यक्ति था, इंसान था, लेकिन वह गरीब भी था और जो भी कमाता उसमें से बहुत ही मुश्किल से उनका खर्च चलता था। परंतु फिर भी उसने सोचा कि यदि मेरी तीन की जगह चार बेटियां होती तब भी मैं उसे यहीं रखता। और यह सोचकर उसने माता लक्ष्मी को अपने यहाँ शरण दे दी, बेटी बनाकर। और इस तरह माता लक्ष्मी तीन साल तक उसके यहाँ नौकरानी बनकर रही।
अब जैसे ही माता लक्ष्मी उसके यहाँ आई तो एक गाय खरीद ली माधवा ने, उसकी कमाई बढ़ गई। अब तो उसने कुछ ज़मीन भी ले ली, जेवर बनवा लिए अपनी बेटियों के लिए। इस तरह से धीरे धीरे अपना एक अच्छा घर कर लिया। इन तीन सालों में अच्छे कपड़े, भूमि ले लिया। अब हर तरह से अल, अलग हट के उसका जीवन हो चुका था और हर बच्चों के लिए अपने लिए अलग अलग कमरा भी बनवा लिया। अब इतना सब कुछ होता जा रहा था तो माधवा ने सोचा कि यह सब मुझे इसी औरत के घर में प्रवेश होने के बाद मिला है, इसका मतलब यही हमारे भाग्य को बदलने वाली है। और ढाई साल निकलने के बाद माता लक्ष्मी ने उस घर में प्रवेश किया और उनके साथ एक परिवार के सदस्य की तरह ढाई साल तक रही। लेकिन उन्होंने खेत पर काम करना बंद नहीं किया। उन्होंने कहा कि मुझे अभी अपने छः महीने और पूरे करने हैं। जब माता लक्ष्मी अपने तीन साल पूरे कर लिए तब एक दिन की बात है, माधव अपना काम खत्म करके बैलगाड़ी पर अपने घर लौटा तो अपने दरवाजे पर अच्छे रत्न जड़ित पोशाक पहने तथा अनमोल जेवरों से लदी हुई खूबसूरत महिला को देखा। तो उसने कहा, यह कोई और नहीं माता लक्ष्मी है। तब माधव और उसके घर वाले आश्चर्यचकित रह गए कि जो स्त्री हमारे घर में रह रही थी वह और कोई नहीं माता लक्ष्मी थी। इस पर उन सभी के नेत्रों से अश्रुधारा बहने लगे। तब माधव कहता है, माँ इतना बड़ा अपराध कैसे हो गया? हमने स्वयं माता लक्ष्मी से ही काम करवाया, हमें माफ़ कर देना। जब माधव यह कहता है, माता हम पर दया करो, हम में से कोई नहीं जानता था कि आप माँ लक्ष्मी हैं, हमें वरदान दीजिए, हमारी रक्षा कीजिए। तब माता लक्ष्मी मुस्कुराती हैं और कहती हैं, माधव तुम किसी प्रकार की चिंता मत करो, तुम तो बहुत दयालु इंसान हो, तुमने मुझे अपने यहाँ आसरा दिया। तीन सालों की मुझे बात याद है, तुम लोगों के साथ एक परिवार की तरह ही रही मैं और बिल्कुल अपनापन था। इसके बदले में मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम्हारे पास कभी भी धन की और खुशियों की कमी नहीं होगी, वे सारे सुख मिलेंगे जिसके तुम हकदार हो। यह कहकर माँ लक्ष्मी अपने सोने से बने हुए रथ पर सवार होकर भगवान विष्णु के साथ वैकुंठ लोक चली गई। और यहाँ पर माता लक्ष्मी ने जो कहा, लोग दयालु और सच्चे हृदय वाले होते हैं, मैं हमेशा उनके यहाँ निवास करती हूँ, ऐसा माता लक्ष्मी कह रही थी। इसलिए गरीबों की सेवा करना चाहिए। और छोटी सी गलती पर जब भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी को सजा दी तो ये तो हम तो बहुत ही मामूली इंसान हैं, तो हमें भी माँ की कृपा चाहिए, तो घर में सुख शांति बनाए रखें ताकि माँ लक्ष्मी हमारे घर में भी निवास करें और प्रभु विष्णु के साथ घूमने जब आए तो हमारे घर में एक नज़र जरूर डालें ताकि हमारे घर में भी खुशियाँ किलकारियाँ गूंजती रहे। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।